Hello guys, welcome to JK study circle. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस चैनल पे JKSSB finance account assistant की लेक्चर सीरीज़ चल रही है। हमने अपने GEOGRAPHY सीरीज़ का लास्ट टॉपिक हमने किया था ऑस्ट्रेलिया CONTINENT, और आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं EUROPE CONTINENT. गाइस, अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस करें, उसके बाद बेल का आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। गाइस, ज़्यादा टाइम न लेते हुए आइए शुरू करते हैं हम अपना टॉपिक Europe. गाइस देखिए, Europe Europe जो है ये सेकंड स्मॉलेस्ट CONTINENT है आफ्टर ऑस्ट्रेलिया। ठीक है गाइस, ऑस्ट्रेलिया के बाद ये हमारा सेकंड स्मॉलेस्ट CONTINENT है। उसका जो ये किससे बना हुआ है, ये आइसलैंड से बना हुआ है गाइस। इसका एरिया जो है टेन मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है गाइस। Europe को हम बोलते हैं पेंसुल, पेंसुलाज ऑफ पेंसुलाज। ये पेंसुलाज से बना हुआ है तो इसलिए इसको हम पेंसुलाज बोलते हैं। पेंसुला क्या होता है गाइस, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक लैंड मास है, इस ये किसी दूसरे लैंड मास के साथ कनेक्टेड है, बट इसको तीनों साइड से वाटर ने मतलब ऑक्यूपाई किया हुआ है, उसको हम बोलते हैं पेंसुला। यही लिखा हुआ है, peninsula is a land piece of land surrounded by water on three side. It is roughly three times size of, uh, three times the size of India and smaller than China. मतलब इसको हम ऐसे Europe के एरिया को हम इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि मतलब तीन इंडिया मिलकर एक Europe बनाते हैं, और बट ये स्मॉलर देन चाइना, चाइना से ये छोटा है गाइस। फिर उसके बाद ये देख सकते हैं हमारा, ये हमारा Europe का एरिया है गाइस। ये इसमें आपको क्लियरली विजिबल होगा कैसा ये हमारा Europe है दिखता है गाइस। उसके बाद हम चलते हैं next location of Europe. Europe की लोकेशन क्या है गाइस, ये सबसे पहले ये लोकेटेड है 35 डिग्री नॉर्थ और 80 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड पे गाइस। लॉन्गिट्यूडनली ये लोकेटेड है 10 डिग्री वेस्ट और 60 डिग्री ईस्ट में। जो प्राइम मेरिडियन है ये पास करता है लंदन से गाइस। जो प्राइम मेरिडियन है ये कहाँ कौन सी कंट्री से पास होता है, UK, France, Spain, Europe, Algeria, Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana in Africa. ये कंट्री है जहाँ से हमारा प्राइम मेरिडियन पास करता है guys. In the north though it stretches into the Arctic Circle, north से ये कहाँ तक स्ट्रेच है आर्टिक सर्कल से। The warm Gulf streams keep the ports in ice free. जो यहाँ पे एक चलती है गल्फ स्ट्रीम, गल्फ स्ट्रीम जो क्या करती है ये पोर्ट को आइस फ्री रखती है। वहाँ पे देखो स्ट्रीम्स अगर ऐसे चलेगी, यहाँ पे आइस होगी, गल्फ स्ट्रीम ये वार्म है तो ये आइस को पिघला देगी, तो सो जो हमारे पोर्ट्स हैं यहाँ इस एरिया के ये आइस फ्री हैं guys. The broad continent shelf of its west provide good fishing grounds. और यहाँ पे आपको पता है गाइस, जहाँ पे हमारा वार्म करंट चलती है ना, वहाँ पे बेस्ट फिशिंग ग्राउंड्स वहाँ पे होते हैं। तो सो Europe में इस जगह पे हमारे बेस्ट फिशिंग ग्राउंड्स हैं। इस it has longest coast line in proportion of size. और Europe की कोस्ट लाइन सबसे बड़ी है गाइस। आप देख सकते हैं हमारे जैसे इस मैप में आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखो गाइस, ये है हमारा Europe, ये देखो ये कितनी बड़ी कोस्ट लाइन है गाइस।
ये सारी कोस्ट लाइन है गाइस। सो इसलिए से हम कह सकते हैं Europe is the largest in terms of coast line. Guys अब हमारी Europe की कंट्रीज़ कौन सी हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। अब अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मैं बताता हूँ। ए से अल्बेनिया है, एंडोरा है, आर्मीनिया, ऑस्ट्रिया है और अजरबैजान है। बी अल्फ़ाबेट से बेल बेलारूस है, बेल्जियम है, बोस्निया एंड हेर्ज़ेगोविना है, बुल्गारिया है और सी से क्रोएशिया, साइप्रस और सीजैक है। इस तरीके से गाइज मैंने ये सारी कंट्रीज इस यहाँ पे मेंशन कर दी हैं। ये आप मैं आपको इसका पीडीएफ का लिंक आपको मतलब मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप हमारी यहाँ से पीडीएफ ये आराम से डाउनलोड कर सकते हैं और नोट कर सकते हैं कौन से अल्फ़ाबेटिकली कौन कौन सी कंट्रीज़ Europe में लाइक करती हैं गाइज। और उसके बाद हम चलते हैं गाइज बाउंड्रीज ऑफ Europe. और Europe की बाउंड्रीज कहाँ कहाँ से चलती लगती हैं? To the east it is separated from Asia. Asia से इसको कौन सेपरेट करता है? यूराल माउंटेन, कैस्पियन सी और कॉकाकस माउंटेन इसको सेपरेट करते हैं और ब्लैक सी सेपरेट करता है इसको एशिया से Europe को। ठीक है guys. To the south, south में इसके मेडिटेरियन सी है, एगन सी है एंड एड्रियाटिक सी है। ये दो इसकी ब्रांचेज हैं मेडिटेरियन सी की, ये ब्रांचेज हैं guys. To the west Strait of Gibraltar है। स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर क्या करती है? Europe को अफ्रीका से डिवाइड करती है गाइस। ठीक है गाइस, Europe को अफ्रीका से डिवाइड करती है। And joining the Mediterranean to the Atlantic Ocean. और मेडिटेरियन को कहाँ किससे ज्वाइन करवाती है? अटलांटिक ओशन से। जो बे ऑफ बिस्के है, ये English Channel, the Bay of Biscay, the English Channel and the North Sea are part of Atlantic Ocean. जो बे ऑफ बिस्के है, इंग्लिश चैनल है और नॉर्थ सी है, ये किसके पार्ट हैं? ये अटलांटिक ओशन के पार्ट हैं। बाल्टिक सी, इसकी दो ब्रांचेस है, कौन सी? Gulf of Bothnia and Gulf of Finland is an inlet in the north. But इनका इनलेट कहाँ से है? ये मतलब कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं? ये नॉर्थ से ओरिजिनेट होती हैं। जो आर्टिक ओशन है जो इसके नॉर्थ में है, has bay called the White Sea. इसके बे को क्या हम बोलते हैं? वाइट सी बोलते हैं। द पेनिनसुला ऑफ ग्रीस, जो ग्रीस का पेनिनसुला है इसको हम बोलते हैं बेलकुना, Balkan Peninsula. And Italy extend into Mediterranean Sea. Italy कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड है? इटली एक्सटेंड है मेडिटेरियन सी तक। इसके साउथ वेस्ट में एक लाइबेरियन पेनिनसुला है जो मेड बना हुआ किससे? स्पेन और पुर्तगाल से। गाइस इसके नॉर्थ वेस्ट में कौन सा है? Is the Scandinavian. Scandinavian countries है, नॉर्वे, डेनमार्क वगैरह होगी। तो जो पेनिनसुला को किस किस से बना हुआ है? Peninsula consisting of Norway and Sweden. ठीक है, नॉर्वे और स्वीडन से इसका पेनिनसुला बना हुआ है स्कैंडिनेवियन इन दी नॉर्थ। ठीक है गाइस, ये जैसे आप देख सकते हैं ये वाला हमारा पोर्शन हो गया स्कैंडिनेवियन गाइस। तो ये, ये देखो, ये इटली ये कहाँ से मेडिटेरियन सी तक ये है यहाँ पे। ठीक है गाइस, एड्रियाटिक सी यहाँ पे है। ठीक है गाइस, अब आप इसको फिगर को देख सकते हैं, मैं इसका लिंक भी दे दूंगा गाइस चैनल, टेलीग्राम चैनल का लिंक। और इसको फिजिकल डिवीजन ऑफ Europe, इस फिजिकल डिवीजन में इसको six major seven physical division में इसको डिवाइड किया गया। एक है वेस्टर्न अपलैंड, एक है नॉर्थ यूरोपियन प्लेन, एक है सेंट्रल अपलैंड और प्लेट्यू, एक है अल्पाइन माउंटेन सिस्टम और एक है island of Europe drainage system है और गल्फ ऑफ बेज है गाइस। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, सबसे पहले एक एक इसको मतलब सीरीज वाइज इसको हम डिस्कस करेंगे गाइस। सबसे पहले हम देखते हैं वेस्टर्न अपलैंड कौन कौन से हैं। It is known as the northern highland, इसको नॉर्दर्न हाईलैंड्स भी बोलते हैं। Delineate western edge of Europe, define physical landscape in Scandinavian, मतलब ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जो मिलके बनाती हैं नॉर्दर्न हाईलैंड। कौन कौन सी कंट्रीज हैं? नॉर्वे है, स्वीडन है और डेनमार्क है, ठीक है, फिनलैंड है, आइसलैंड है, स्कॉटलैंड है, आयरलैंड है, ब्रिटेन है, रीजन ऑफ फ्रांस है, स्पेन, स्पेन है और पुर्तगाल। ये मिलकर क्या बनाती हैं? ये मिलकर नॉर्दर्न हाईलैंड बनाती है ये कंट्री। ये जो लैंड फॉर्म है ये ग्लेशिएशन ऑफ हार्ड रॉक है, मतलब हार्ड, हार्ड रॉक का टूट कर जो बने हैं, यह ये लैंड बनी है, उसको इस ये सारा प्रोसेस इसी का है, ग्लेशिएशन का है। ये जो टूट कर एंशिएंट टाइम में ये इन्होंने क्या बनाया, इन्होंने ये बनाया northern highland. Distinct physical features such as marsh land है, इसमें लेक्स हैं, एफ जॉर्ड्स हैं, ये इमर्ज हुए with the recession of glacier in highland area, मतलब उसके टूटने से हाईलैंड बने और उसमें ये ये मार्श लैंड, लेक्स, एफ जॉर्ड्स वगैरह इमर्ज हुए। The famous Norwegian fjords which are Lysefjord, the Gorgon fjord, ये ये सब नाम है एफ जॉर्ड्स के जो वहाँ पे है, जैसे नॉर्वेजियन एफ जॉर्ड हो गया, लाइज एफ जॉर्ड हो गया और गार्नियर एफ जॉर्ड हो गया। एफ जॉर्ड क्या होता है? ये लॉन्ग डीप नैरो बॉडी होती है वाटर की, that reach far inland. Fjords are often set in U shaped valley. Fjord जो है ये यू शेप्ड वैली में एग्जिस्ट करते हैं और ये एक वाटर बॉडी होती है गाइस, ठीक है guys. With steep, with steep walls of rock either inside, मतलब इस, इसके एफ जॉर्ड्स के अंदर ही यू शेप वैली होती है और इस, इसके अंदर ही मतलब इनसाइड इसके रॉक्स होती हैं गाइस। फिर उसके बाद देखते हैं हम नॉर्थ यूरोपियन प्लेन। ये एक्सटेंसिव लो लैंड है, होती है, जो लो लैंड होती है spread along the banks of various mighty rivers, जो रिवर्स के किनारे होती हैं, जैसे राइन के किनारे हो गए, विजर के किनारे हो गए, एल्बे, ओडर और विस्तुला, इनके किनारे जो होती है इनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको? इनको हम बोलते हैं नॉर्दर्न यूरोपियन प्लेन। ये मतलब प्लेन आपको पता ही है, देखो अगर हम इंडिया की बात करें, यहाँ से अगर गंगा फ्लो कर रही है तो यहाँ पे जो बनते हैं इसको गंगा प्लेन कहते हैं। वैसे इनके इन रिवर्स के जो किनारे प्लेन बनेंगे उनको इन्हीं रिवर के नाम से जाएगा, राइन प्लेन हो गया, विजर एल्बे प्लेन हो गया, इस तरीके से ये कहते हैं। These river are favourable for growing seasonal crops, और यहाँ पे प्लेन हो गए, वहाँ पे एलुवियल सॉइल वगैरह लाती हैं रिवर्स पीछे से, तो वहाँ पे क्या होगा, ये कल्टीवेशन के लिए बहुत कारगर होती है सॉइल, ठीक है गाइस। इसने हाफ ऑफ Europe को कवर किया हुआ है।
जो बाल्टिक एंड वाइट सी है नॉर्थ में और ब्लैक एंड ओजोव जो साउथ में है, ये narrow down toward the west, ये जब वेस्ट की तरफ जाते हैं और ये नैरो नैरो हो जाते हैं गाइस, ठीक है। उसके बाद हम ये देखते हैं कुछ the north part of the land is characterized by diversified glacial landform. और जो नॉर्थ पार्ट में ये ग्लेशियल लैंडफॉर्म है, जैसे पिपिट मार्श लैंड होगी, Valdai hills of western Russia हो गया, ग्लेशियल लेक्स होगी, एटसेट्रा होगी, ठीक है गाइस। सेंट्रल अपलैंड और प्लेट्यू क्या होते हैं, जो उठे हुए थोड़ी थोड़ी हाइट वाली जगह होती है उसको हम प्लेट्यू बोलते हैं। These are the collection of distinct landscapes of steep slope valleys, depression and stretches across the central Europe, ठीक है। ये इन इनका कलेक्शन होता है, जैसे स्टीप स्लोप्स का, वैलीज का, डिप्रेशन का, जो stretch across the central Europe है, ये इनका जो होता है इनको हम बोलते हैं plateaus, central upland plateaus गए। ये एक्सटेंड कहाँ है, Belgium in the east, France in the west and from the Czech Republic and South Germany in the south to Switzerland and Australia in the north. ये यहाँ तक इनका स्ट्रेच है guys. Except of some rivers valley such as Rhine, Rhone, Elbe, Danube river valleys, all are important area of division of sparsely populated. और ये ये जहाँ पे ये ये रिवर्स हैं यहाँ पे हाईली डेंस पॉपुलेशन है गाइस। फिर उसके बाद देखते हैं हम alpine mountain system. Alpine mountain system में क्या है गाइस, ये देखते हैं। ये लोकेटेड है साउथ सेंट्रल यूरोप में, जो कि immediately north of Mediterranean Sea है। ये एक्सटेंड है 700 माइल्स, क्रीसेंट शेप में है, मतलब चाँद की शेप में है। From coast line southern France near Monaco into Switzerland through northern Italy into Austria and through Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Serbia, Montenegro, then ending in the Albania and rugged coast line into the Adriatic Sea. मतलब ये इस जगह पे यहाँ पे पाए जाते हैं अल्पाइन माउंटेन, ठीक है गाइस। जो हाईएस्ट पॉइंट है अल्पाइन माउंटेन सिस्टम में ये है माउंट ब्लैक, जिसकी हाइट है 15,771 फीट, जिसको बोल सकते हैं 1407 मीटर है guys. This is the most important, we should be remembered by you, ठीक है गाइस। फिर उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे कुछ माउंटेन्स है, ये आप देख सकते हैं, ये आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ये एपिनाइंस, पेरिनाइंस, ये Carpathians, these are the some mountain ranges. ये हम अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं रेंजेस और इनके हाईएस्ट पॉइंट कहाँ पे और किस किस कंट्रीज में ये लाई करते हैं। एल्प, एल्प सबसे पहले हम देखते हैं एल्प, एल्प कहाँ पे लाई करते हैं, France, Switzerland, Italy, Austria, Germany और स्लोवानिया। इसका हाईएस्ट पॉइंट है माउंट ब्लैंक 1410, इसकी मीटर हाइट है। फिर प्राइनीज, ये स्पेन और फ्रांस में है, इसके सबसे हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, एनिटो, इसकी हाइट है 3404 मीटर। और कार्पेंथियन माउंटेन ये Ukraine, Romania, Poland, Slovakia, Hungary, Czech Republic and Siberia में है, इसकी है गैरलोचोविस्की स्ट्रीट, इसकी जो हाइट है 2654 मीटर है गाइस।
फिर उसके बाद देखो ककाकस माउंटेन जो एशिया को Europe से डिवाइड करता है गाइस, ये रशिया, अजरबैजान और जॉर्जिया में इसका माउंट एल्ब्रस 5642 मीटर इसकी हाइट है। दिनारिक एल्प्स इस ये कहाँ पे बोस्निया और हर्ज़गोविना में है। इसका माजा जजरिस इसकी हाईएस्ट पॉइंट है, इसकी हाइट है 2694 है। और स्कैंडिनेवियन माउंटेन ये नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड में है। इसकी कैबनीस केज है, इसका हाईएस्ट पॉइंट 2469 मीटर है। और स्कॉटिश आइलैंड जो स्कॉटलैंड में है, ये बेन नेविस, इसकी हाईएस्ट पॉइंट है 1345 मीटर इसकी हाइट है। एपिनाइन माउंटेन ये इटली में है, इसका हाईएस्ट पॉइंट है कोमोग्रेंट, इसकी हाइट है 2912 मीटर गाइस। और बल्कन माउंटेन्स हैं जो बल्गेरिया और साइबेरिया में है, बॉटविक पीक इसकी हाईएस्ट पॉइंट है 2376 मीटर हाइट है। डोलोमाइट्स ये इटली में है, मरमलाडा इसका हाईएस्ट पॉइंट है 3343 मीटर में है। अब इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, अलग अलग जो माउंटेन्स, जो इंपॉर्टेंट माउंटेन्स रेंज है वो हम इसको देखते हैं कौन कौन सी है। सबसे पहले यूराल माउंटेन, यूराल माउंटेन जो है माउंटेन रेंज है जो Europe को एशिया से डिवाइड करती है। ये माउंटेन जो है कहाँ से रन करता है, ये वेस्ट रशिया से रन करता है from the coast of Arctic Ocean and Ural river in the Kazakhstan. ये यहाँ, यहाँ से यहाँ तक जाता है। From the north to south इसकी जो नॉर्थ से साउथ इसका डिस्टेंस है 2200 किलोमीटर है एंड 80 टू 120 मीटर ये ब्रॉड है। इसकी, इसके बीच में मेन बहुत सारी पैरेलल वैलीज हैं गाइस, ठीक है। सेवरल आइलैंड है जैसे such as Vaigach island and island of Novaya Zemlya और कंटिन्यूएशन ऑफ यूराल माउंटेन। इसमें जो मतलब आइलैंड भी हैं, जैसे ये आइलैंड हो गया वेगाच आइलैंड और नोवा या जलमिया आइलैंड हो गया, ये, ये कुछ आइलैंड भी इसमें पाए जाते हैं। और इसका सबसे मेन पार्ट इसकी हाईएस्ट पीक जो है माउंट नारनोदिया है, इसकी एलिवेशन है 1894 मीटर गाइस। फिर उसके बाद देखते हैं स्कैंडिनेवियन, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कौन सी है, स्वीडन, नॉर्वे और डेनमार्क है। In fact Scandinavian exist Fennoscandia which countries into the east through Finland and the Kola Peninsula in the Russia. ये स्कैंडिनेवियन माउंटेन्स की कुछ रेंजेस हैं। द ओल्ड माउंटेन ब्लॉक कौन से हैं, हर्किनियन और कैलेडोनियन माउंटेन्स चेन्स हैं ओल्ड माउंटेन ब्लॉक। और इसमें कौन कौन से आते हैं, in the west Meseta of Spain, the central plateau of France, the Brittany peninsula, the Rhine upland, the Black Forest, Vosges, Bohemian plateau, Rhodope mountain etcetera are the example of old mountain. These are some mountains which are examples of old mountain guys. The Alpine mountain कौन सा है, इसकी हाईएस्ट पीक है माउंट ब्लैंक, 5000 मीटर इसकी हाइट है। ये माउंटेन जो रेंज है, ये इसकी मेन बहुत सारी ब्रांचेस हैं। जो मेन इसकी ब्रांच मेन वन जो है एल्प्स हैं, कार्पेंथेनियंस हैं, बाल्कन्स हैं और कॉकेशस हैं। ये इसकी सम इंपॉर्टेंट रेंजेस है। और इसकी अद एक और रेंज है एपिनाइंस है जो इटली में है, the Atlas Africa and the Sierra Nevada Spain, ये यहाँ पे एपिनाइंस हैं गाइस। स्टिल अनदर ब्रांच है दिनारिक है और पिंडूस माउंटेन है, ये युगोस्लाविया और ग्रीस में है and enter through a Crete in island into Asia. ये कहाँ से एंटर होते हैं? ये क्रिएट आइलैंड है जो एशिया में है गाइस, यहाँ से। फिर उसके बाद आ गया एपिनाइंस। एपिनाइंस माउंटेन रेंजेस जो है ये सेवरल सब रेंजेस से बना हुआ है, ये रन पैरेलल कर, रन करता है एक दूसरे के, और इसकी लेंथ जो है 1200 किलोमीटर है अप्रॉक्स, और इस along the length of peninsular Italy, Italy की मतलब अलोंग इसकी लेंथ है गाइस। कोमो ग्रैंड इसकी टॉलेस्ट पीक है एपिनाइंस की, जिसकी हाइट है 2912 मीटर गाइस। एपिनाइन माउंटेन क्या कंटेन प्रिस्टीन फॉरेस्ट, इस ये प्रिस्टीन फॉरेस्ट कंटेन करते हैं, और माउंट यहाँ पे माउंटेन ग्रासलैंड है, many of which are protected by national park, और इनको में से बहुत को इन जगह को रिजर्व कर दिया है नेशनल पार्क के लिए गाइस। और फिर उसके बाद आ गया थे प्रीनीज माउंटेन रेंज, ये प्रीनीज जो half as long as half as long and broad as the Alp, ये बिल्कुल एल्प की तरह ब्रॉड चौड़ा है, separate broadly France from Spain, और फ्रांस को स्पेन से अलग करता है। और इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है? पाइस दी अनेटो, इसकी हाइट है 3404 मीटर गाइस। फिर उसके बाद हम करते हैं Balkan mountains. Balkan mountains guys जो है बाल्कन माउंटेन, ये आप डिस्कस करते हैं। तो बाल्कन माउंटेन ये माउंटेन रेंज है, ये लोकेटेड है eastern part of Balkan peninsula, इसके स्ट्रेच है 557 kilometre guys. The Vrsaljka Chuka peak जो है near Bulgaria Serbia border to Cape Emin along the coast of Black Sea, ये ब्लैक सी के अराउंड है गाइस। तो highest peak of Balkan mountains और located in central part of Bulgaria में लोकेटेड है वो। The tallest of which Botovik peak, ये बोटविक पीक जो है ये टॉलेस्ट पीक है, इसकी एलिवेशन 2376 मीटर है और इसको भी रिजर्व किया गया है नेशनल पार्क के लिए, इसके भी कुछ एरिया को नेशनल पार्क के लिए रिजर्व किया गया। जो बाल्कन माउंटेन्स है ये क्लोजली कनेक्टेड है history of Bulgaria and consider to have nation and its people. ठीक है, इसको कंसीडर किया गया है हिस्ट्री ऑफ बल्गेरिया से और इसको कंसीडर किया गया है कि ये जो नेशन है ये इन, इसी का है और इनके पीपल्स का है गाइस। और फिर उसके बाद कोकाकस माउंटेन, जैसे आपको पता है एशिया को यूरोप से डिवाइड करता है, इसकी लेंथ 1200 किलोमीटर है और ये कैस्पियन सी और ब्लैक सी के बिटवीन है गाइस। यूरोप की हाईएस्ट पीक कौन सी है? माउंट एल्बरस, जिसकी एलिवेशन है 5642 मीटर गाइस। फिर उसके बाद ये लोकेटेड है कोकाकस माउंटेन पे। जो माउंट एल्बरस है यूरोप की हाईएस्ट पीक है, इसकी हाइट 5642 मीटर है गाइस और ये लोकेटेड है काकाकस माउंटेन रेंज में गाइस। और additionally it has 10 tallest peak, मतलब जो यूरोप की 10 हाईएस्ट पीक है वो सभी इसी कोकाकस माउंटेन रेंजेस पे लोकेटेड हैं गाइस। फिर उसके बाद अब देखिए और Europe जो है लोकेटेड है in the Caucasus mountain, particularly in Russia Georgia, along the Russia Georgia border guys. Island of Europe अब देखते हैं, ये सराउंडेड बाय है सेवरल सीज इनसाइड इसके हैं। Europe जो है मतलब सी के अराउंड है गाइस, मतलब सी Europe के अराउंड है guys. The British Isles is the largest most important group of island consisting of England, Scotland and Ireland. These are the island countries guys. अब लार्जेस्ट यूरोपियन आइलैंड हम देखते हैं कौन कौन से हैं। ग्रेट ब्रिटेन है, आयरलैंड आ गया, आइसलैंड हो गया, स्वर्ण आइलैंड हो गया, स्पिट्सबर्गन हो गया, यूजने आइसलैंड हो गया, सिसिली हो गया, सर्दीनिया हो गया, नॉर्दस्टलैंड हो गया, साइप्रस हो गया। These are some island countries guys, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस। नॉर्वे, स्वीडन, ये ये मतलब मैक्सिमम आइलैंड कंट्रीज हैं गाइस। फिर उसके बाद देखो पेंसुला, Europe के मेन पेंसुला है लाइबेरियन, इटालियन, बेल्कन जो लोकेटेड है नॉर्थर्न Europe में, और स्कैंडिनेवियन एंड जूटलैंड लोकेटेड है नॉर्दर्न Europe में गाइस। ठीक है, ये सदर्न में और ये नॉर्दर्न में गाइस। ये देख लो गाइस, ये है नॉर्दर्न Europe, यहाँ यहाँ पे क्या जूटलैंड पेंसुला, लाइबेरियन पेंसुला यहाँ पे हो गया, ये इटालियन पेंसुला, बेल्कन पेंसुला और क्रीमियन पेंसुला गाइस। फिर उसके बाद देखिए ड्रेनेज सिस्टम क्या है। ड्रेनेज सिस्टम इसमें मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा गाइस, मैं वही आपको बताऊंगा। यहाँ पे जो रिवर्स हैं ये पेरिनियल है, सबसे बड़ी बात ये मतलब यहाँ पे स्नो होती है वही मेल्ट करती है और इसी वजह से ये मतलब थ्रू आउट द ईयर ये रिवर चल बहते रहते हैं। इनका मेन ये एल्प्स से निकलते हैं, वहाँ के माउंटेन है एल्प्स, वहाँ से निकलते हैं। तो रिवर जो है मेडिटेरियन सी में कौन कौन से जाते हैं, रोम, रोन जो फ्रांस है, इब्रो जो स्पेन में है, और रिवर पो जो है इटली का ये फ्लो करता है एड्रियाटिक सी में। दनोबे, दनीपर, डोन फ्लो ये ब्लैक सी में करते हैं। जो रिवर अटलांटिक ओशन में करते हैं वो कौन से, ग्वाडिलक्वीर जो स्पेन में है, तागुस एंड दोरो पुर्तगाल में है, लोरी एंड सीने फ्रांस में है, राइन वीजर एंड एल्बे जर्मनी में है। जो many rivers flow into the Baltic Sea, और छोटे मोटे बहुत सारे रिवर हैं जो बाल्टिक सी में फ्लो करते हैं। जो थेम्स है ये चीफ रिवर है इंग्लैंड का, फ्लो थ्रू इंग्लिश चैनल। जो थेम्स है वो इंग्लिश चैनल में फ्लो करता है और ये इंग्लैंड का चीफ रिवर है। राइन एंड दनोबे ये इंटरनेशनल रिवर्स हैं, ये पास करते हैं मैं बहुत सारी कंट्रीज से गाइस। अब डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये आप इस मैप में देख सकते हैं रिवर वहाँ गए। जो राइन है ये स्टार्ट करता है एल्प्स ऑफ स्विट्जरलैंड से and north west through Germany and enter the sea through Holland. और ये फ्लो करता है नॉर्थवर्ड थ्रू जर्मनी, और ये सी कहाँ से एंटर करता है, सी में कहाँ से एंटर करता है, हॉलैंड से। It passes through heavily industrialised region, और ये बहुत सारे इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन से पास करता है। सो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये मतलब इकोनॉमिकली बहुत बेनिफिट देता है उन स्टेट्स को। ये use for transporting heavy goods, वहाँ मतलब इस रिवर का हम यूज़ करते हैं ट्रांसपोर्ट करने के लिए गुड्स को। It is the busiest waterway in Europe, ये बिजिएस्ट वाटरवे है Europe का। Rotterdam is the largest part of Europe is on its delta. जो रोटरडैम है ये लार्जेस्ट पार्ट है Europe का जो इसी के डेल्टा पे है, ठीक है गाइस। उसके बाद दनोबे रिवर है, ये एक इंटरनेशनल रिवर है, ये अल्प से निकलता है जो जर्मनी में है, और कहाँ कहाँ से फ्लो करता है, ऑस्ट्रिया, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया लिखा है, इसको ऑस्ट्रिया कर लेंगे गाइस, हंगरी, साइबेरिया, और इंटर करता है ब्लैक सी में through Romania. It is an important as Rhine international trade because of Black Sea is in the interior. Guys ये देखो, ये जर्मनी से निकलता है और रोमानिया से सी में एंटर कर देता है दोनेबे रिवर। गाइस उसके बाद हम डिस्कस करते हैं गल्फ्स और बेस। गाइस यहाँ पे नंबर ऑफ गल्फ्स और बेस हैं जो Europe में, अब इसको डिस्कस करेंगे। There are part of large water body which are adjacent to massive land, may be its continent and countries which are of economic importance for any human civilization. Or in Europe is surrounded by a large number of water bodies such as Mediterranean Sea, Black Sea, in North Sea, etc. There are lot of gulfs, bays and straits. अब देखो गाइस क्या होता है, एक लार्ज वाटर बॉडी होती है जो मतलब लैंड मास से घिरी हुई होती है, ठीक है गाइस। वो उनको मतलब वो सी भी हो सकता है कुछ, तो वहाँ उस सी में बहुत सारे गल्फ्स भी होंगे, बेस भी होंगे और स्ट्रेट्स भी होंगे जो एक दूसरे कंट्री को जोड़ेंगे। अब कुछ गल्फ्स मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। गल्फ ऑफ बोथेनिया यहाँ पे है, जैसे ये बे हो गया, ठीक है गाइस। ये अब देखो गल्फ ऑफ रिगा है, वाइट सी है, मतलब बे सी सब आपको देखने को मिलेंगे गाइस यहाँ पे। फिर उसके बाद देखो गल्फ ऑफ जो फिनलैंड है, ये कहाँ पे सिचुएटेड है, eastern most arm of Baltic Sea, ये यहाँ पे सिचुएटेड है बिटवीन फिनलैंड, फिनलैंड और एस्टोनिया के बीच में वो सिचुएटेड है जो साउथ में है। सेंट पीटर्सबर्ग जो रशिया में है, where the river Neva drains into it, river Neva इसमें ड्रेन करता है। Other major cities along gulf include Helsinki and Tallinn. The eastern part of the Gulf of Finland belong to Russia and some Russia most important oil harbour are located farthest in near Saint Petersburg. ठीक है गाइस, और बहुत सारे रशिया के जो ऑयल हार्बर हैं वो फारदेस्ट हैं और नियर है सेंट पीटर्सबर्ग पिट्सबर्ग के, ठीक है गाइस। द गल्फ ऑफ जो बोथीनिया है ये कहाँ पे सिचुएटेड है, ये northern most part of Baltic Sea में सिचुएटेड है। ये बॉर्डर, इसका बॉर्डर कहाँ पे है, स्वीडन में है, वेस्टर्न साइड में इसके फिनलैंड है, नहीं स्वीडन जो है इसके वेस्टर्न साइड में है और फिनलैंड जो है इसके ईस्टर्न साइड में है गाइस।
फिर आप देख सकते हैं गल्फ ऑफ रीगा है यहाँ पे जो लटाविया में है, और उसके बाद गल्फ ऑफ रीगा हो गया, फिर उसके बाद गल्फ ऑफ फिनलैंड हो गया जो फिनलैंड के पास है गाइस। ये मतलब आप इसको ऐसे याद रखेंगे। फिर उसके बाद सम एफ ए क्यूज आते हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कौन सी और नॉर्डिक कंट्रीज कौन सी हैं। गाइस स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन। तो जो नॉर्डिक कंट्रीज हैं वो डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और आइसलैंड, ये नॉर्डिक कंट्रीज हैं। अगर स्कैंडिनेवियन पूछें तो डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन है सिर्फ, ठीक है गाइस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मॉलेस्ट कंट्री Europe में कौन सी है। तो गाइस स्मॉलेस्ट कंट्री जो Europe में है वो आप देख सकते हैं, Andorra, Liechtenstein, Malta, Monaco, San Mori, San Marino और वाटिकन सिटी गाइस। और ये, ये आप मैप में भी देख सकते हैं गाइस, ये San Marino, Vatican City, Monaco और एंडोरा गाइस। और ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन की कैसे बना हुआ है, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स से जुड़ के बना हुआ है ग्रेट ब्रिटेन, देख सकते हैं। अब स्मॉलेस्ट कंट्री ऑफ वर्ल्ड कौन सी है, वाटिकन सिटी, जिसका एरिया है 2 माइल, ठीक है गाइस, ये इटली के पास है, ठीक है गाइस। थैंक यू गाइस, आज बस इतना ही, Europe हमारा कंप्लीट हुआ। अब मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। गाइस अगर आपको हमारी ये लेक्चर सीरीज अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो गाइस इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। और मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, best of luck, stay safe, stay home and keep healthy guys.